हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं khasta kachori. एकदम मार्केट से भी बहुत अच्छा, एकदम जो हलवाई वाले बनाते हैं ना उस तरीके से बनाएंगे। और इसे बनाने के लिए हमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और एकदम बाज़ार से कई गुना अच्छा बना सकते हैं। और इसे एक बार बना लिए तो आप बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम कचौरी के लिए आटा लगा के तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर 1 cup maida लिया है, आप चाहे तो आटे से भी बना सकते हैं। और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसी के साथ हम इसमें डाल देते थोड़ा सा अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा मसल के डालेंगे और इसमें हम डालेंगे मोयन के लिए तेल। तो मैंने यहाँ पर बड़ा कड़छी से लिया है 1 कड़छी, और आप चम्मच से लेंगे तो यहाँ पर 3 चम्मच तेल लेंगे, क्योंकि मैंने यहाँ पर 1 कप ही मैदा लिया है। इसमें मोयन देने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप इसमें तेल जो भी दे, आप मोयन जिससे भी दे, तेल से, घी से और या फिर बटर से, तो आप क्या करें, इसे इस तरीके से मसल के आप देखिए, हाथों को थोड़ा सा दबाएं, आटे को हाथ में ले और थोड़ा सा दबाएं। अगर वो आसानी से लड्डू जैसा बन जाता है तो इसका मतलब हमारे जो कचौरी है, जो भी आप बना रहे हैं, उसका मोयन बहुत अच्छा है। इस तरीके से आप करके देख सकते हैं। हम कचौरी समोसा जो भी बनाते हैं, अगर उसमें मोयन अच्छा रहेगा तो बहुत अच्छा बनता है, क्रिस्पी करारा एकदम कुरकुरा खस्ता बनता है। अब इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आटा लगा के तैयार करेंगे। और इसका आटा हमें टाइट ही लगाना है, सॉफ्ट आटा नहीं लगाएंगे। अगर आप सॉफ्ट आटा लगाएंगे कचौरी के लिए तो क्या होगा, जब हम कचौरी को फ्राई करेंगे और उसके बाद थोड़ी देर बाद वो सॉफ्ट हो जाएगी, सौगी हो जाएगी। तो जो आप आटा लगाएं ना वो थोड़ा टाइट ही लगाएं। तो देखिए मैंने आटा लगा लिया और इसमें आधा कप से भी कम पानी लगा है। अब इसे हम थोड़ा सा रेस्ट देंगे, इसे ढक देते हैं। तब तक हम इसकी stuffing बना के तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा कप मूंग की दाल ली है, इसे भिगो के रख दिया था मैंने 3 से 4 घंटे के लिए। और इसमें पानी बिल्कुल भी ना डालें और इसे पीस के पेस्ट बना लें। थोड़ा दरदरा भी पीसेंगे तो चलेगा, क्योंकि हमें इसकी कचौरी बनानी है। तो देखिए मैंने दाल पीस लिया है। अब हम दाल को सेकेंगे तो उसके लिए लेंगे पैन और उसमें डालेंगे हम दो चम्मच, दो बड़े चम्मच तेल। और तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे जीरा। मैंने जीरा यहाँ पर आधी छोटी चम्मच लिया है। और इसमें डालेंगे अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। आप चाहे तो हरी मिर्च को काट के डाल सकते हैं, अदरक को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच अदरक और आधी छोटी चम्मच मिर्ची लिया है, हरी मिर्च का पेस्ट लिया है। अब हमें थोड़ा सा इसे भून लेना है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो मैं यहाँ पर धनिया पाउडर डाल रही हूँ और धनिया पाउडर मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है, 2 छोटी चम्मच लिया है। और इसमें मिर्ची आधी छोटी चम्मच ही लिए, क्योंकि हरी मिर्च डाले हैं तो तीखा जितना पसंद हो आप उस हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इसको थोड़ा सा हम भून लेते हैं, फ्लेम को लो ही रखेंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे जो हमने दाल पीसी थी वो डालेंगे। और इससे पहले हम थोड़ा सा इसमें सौंफ डाल देते हैं। और यहाँ पर आप थोड़ा सा कुटा हुआ धनिया भी डाल सकते हैं, जो सब सूखा धनिया होता है ना, उसे थोड़ा कूट ले, फिर उसके बाद डालें तो उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। लेकिन सौंफ डालने से और ज़्यादा टेस्ट अच्छा आएगा, तो आप सौंफ ज़रूर डालें। मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच सौंफ लिया है और पिसा हुआ दाल डालेंगे और उसे अच्छी तरीके से भूनना है हमें, जब तक ये पैन ना छोड़ दे और ये अच्छा सा कलर ना आ जाए इसमें, तब तक हमें दाल को भून लेना है। आप देख सकते हैं दाल कुछ इस तरीके से हमारा तैयार हो गया है। अभी इसमें हमने नमक नहीं डाला है तो इसमें नमक डालेंगे थोड़ा सा, आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। और इसमें थोड़ा सा आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं, मैं यहाँ पर गरम मसाला नहीं डाल रही हूँ। अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे और इसमें डालते हैं आमचूर पाउडर। मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच आमचूर पाउडर लिया है। इसको डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, आप ज़रूर डालें आमचूर पाउडर। और थोड़ा सा हरा धनिया है तो आप वो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसके हम छोटे छोटे बॉल्स बना लेते हैं। इसका बॉल्स बना के हम रेडी कर लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा हमें stuffing को भरने में, क्योंकि ये जो मसाले हैं मैदे में लगेंगे नहीं। आप इस तरीके के बॉल बना के रख लेंगे ना तो वो जब हम इसकी stuffing करेंगे तो वो लगेंगे नहीं। नहीं तो क्या होता है, जो मैदा है सफ़ेद और ये पीला रंग है तो उसमें थोड़ा सा कलर आ जाता है। ये पहले करके रखने से अच्छा होता है। तो हमारा आटा भी तैयार हो गया है। अब इसकी हम थोड़ा सा मसल लेते हैं और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके छोटे छोटे बॉल बना लेंगे। तो यहाँ पर आप बड़े छोटे जैसा आपको बॉल पसंद हो, कचौरी जितनी बड़ी बनानी है उस हिसाब से बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे छोटे नींबू के साइज़ की थोड़े से बॉल्स बनाए हैं और इसे हम हाथों से ही फैला के बनाएंगे। आप चाहें तो बेल के भी बना सकते हैं। और बेल के कैसे बनाते हैं, मैंने इसकी रेसिपी पोस्ट की है। पहले भी मैंने मूंग दाल moong dal kachori बनाने की बहुत सारी रेसिपी मैंने पोस्ट की है। जो हल्दीराम वाली सूखी कचौरी आती है ना, जो पैकेट वाली है जिसे हम महीनों तक रख सकते हैं, उसकी रेसिपी भी मैंने पोस्ट की है। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो देखिए मैंने इसकी stuffing कर ली और इसे हमें बेलना नहीं है, मैं बिल्कुल भी बेलूंगी नहीं, इसे हाथों से ही फैलाएंगे इस तरीके से, हथेली के ऊपर रखें और थोड़ा सा प्रेस करें और बीच में प्रेस ना करें, साइड साइड में करें, क्योंकि बीच में एक बार में दबाएंगे तो फट सकता है। तो इस तरीके से उसे हल्के हाथों से दबाते हुए हथेली से ही फैला लेंगे। और ये देखिए मैंने एक कचौरी भर के तैयार कर ली है और सारी इसी तरीके से तैयार कर लिया है मैंने। अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए तेल को अच्छा गर्म कर ले, पहले हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म कर ले और फ्लेम को लो कर दें। जब लो कर ले उसके बाद इसमें एक एक कचौरी करके डालें। और जब कचौरी आप डालेंगे तो क्या होगा, कचौरी नीचे रहेगी और जैसे ही ये फ्राई होगा ऊपर आने लगेंगे और सारे इसके बबल्स जो है वो ख़त्म हो जाएंगे। उसके बाद हम इसे पलट के दोनों तरफ से फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं। और एक बार में सारी कचौरी ना डालें, क्योंकि क्या होता है कभी जगह नहीं होता है और कचौरी डालने के बाद थोड़ा सा फूलता है, जगह भी होना चाहिए। तो एक बार में जितनी आए उतना ही डालें, ज़्यादा ना डालें। तो देखिए एक तरफ से फ्राई हो चुका है। अब हम इसे दोनों तरफ से तल लेंगे अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक।
तो देखिए मैंने कचौरियों को तलने में टोटल आपको 10 से 12 मिनट लगेंगे, क्योंकि इसे लो फ्लेम पर हमें फ्राई करना होता है। अगर तेज़ आंच पे करेंगे तो क्या होगा, वो कच्चा रह जाएगा, ऊपर से कलर तो आ जाएगा लेकिन अंदर से पकेगा नहीं। तो कम आंच पे ही इसे तले और आप इसे थोड़ा सा ज़्यादा भी फ्राई कर सकते हैं। मैं इतना ही मैं निकाल रही हूँ, आप थोड़ा सा डार्क भी कर सकते हैं, लेकिन कचौरी अच्छी तरीके से फ्राई हो गई है। अब मैं इसे निकाल लूँगी। आप इसे निकाल के टिश्यू पेपर के ऊपर रखें और ये लीजिए हमारी कचौरियाँ बन के तैयार हो गई है, एकदम खस्ता। अब ये ठंडा होने के बाद भी सॉफ्ट नहीं होती है। इस तरीके से आप बनाएंगे तो आप इसे चटनी के साथ खाएं या केचप के साथ खाएं या फिर आलू की सब्ज़ी के साथ खाएं। बाज़ार से बहुत अच्छी और आसान तरीके से कचौरी आप घर पे बना सकते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी अंदर से कैसी है, एकदम आवाज़ से भी आपको पता चल रहा है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें। आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Bye bye.